ये बहदर कौम है और बहदर हमेशा मरता नहीं है जिन्दा रहता है सिंद्ध के एक सायर ने कहा था मर्द मुआ इकोने मुआ मर्दू था मुर्दा ही मरेंगे मर्द कभी ने मरेंगे मरें मर्द हमेशा जिन्दा रहता है कि इतला आपको कब मिली और आप यहां पोचे मेरे को इतला सुभाइ आठ वजे मिली कि गणपत सिंग भाटी ने मुझे इतला कि में जैसलमेड में था कि अब जवान सहीद हो गया है उनकी बोड़ी अर्शानी आ रही है आप पोच्छा को तो महरवन आप यहां पोचे आपको इनके परिवार के बारे में आप में ले हैं तो क्या इस तर्थी है क्या बात्चीत तो अब क्या होगा यह बहदर कौम है और बहदर हमेशा मरता नहीं है जिन्दा रहता है सिंदी के एक सायर ने कहा था मर्द मौा एकोने मौा मर्दू था मुर्दा ही मरेंगे मर्द कभी ने मरेंगे मरें मर्द हमेशा जिन्दा रहता है देश की इस रक्षा के लिए उन्होंने अपनी जान दे दी और इस बात का हमको हमारे ग्राम पड़ोस को फखर है कि हमारे ग्राम के इसे बाद और देश की रक्षा के लिए सब कुछ कर सकते हैं तो परिवार की आर्थिक स्थिति कैसी है आप मिले हैं या आए परिवार के आस अस्थिति साधारन है और यहांके लोग साधारन जिंदगे में यह अपनी खुशी गुजारते हैं कोई बड़ा एंको लालत लोब नहीं है